हेलो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे अ Poison Tree का ओरिजिनल टेक्स्ट। तो चलें स्टार्ट करते हैं। I was angry with my friend. जो विलियम ब्लेक हैं वो सबसे पहली लाइन में कहते हैं कि मैं अपने दोस्त के साथ एंग्री हूँ, नाराज़ हूँ, गुस्से में हूँ। I told my wrath, my wrath did end. Wrath यहाँ पे क्या है, इस एक्सट्रीमली एंगर जो है उसने वो बताया और उसका जो वो मतलब जो गम है, जो उसका गुस्सा है वो क्या हो गया, ख़त्म हो गया। I was angry with my foe. यहाँ पर फोई क्या है, एनिमी को बोलते हैं। वो कह रहा है कि मैं गुस्से में था अपने दुश्मन के साथ। I told it not, my wrath did grow. और वो कह रहे हैं कि मैंने उसको नहीं बताया कि मैं अपने दुश्मन के साथ गुस्से में था और मेरा वही जो क्या कहते हैं एक्सट्रीमली एंगर, जो ज़्यादा गुस्सा था वो क्या हो, बढ़ गया। ठीक है। एंड आगे नेक्स्ट स्टैंजा में वो कहता है and I watered it in fears. और वो कहता है कि मैंने उसे अपने आंसुओं में बहा दिया पानी, मतलब उसका पानी अपने आंसुओं में बहा दिया। Night and morning with my tears, और रात और दिन अपने आंसुओं के साथ। And I sunned it with smiles. Sunned का क्या मतलब है, the light and the heat receives from the sun. ठीक है, जब सूरज की तरफ रोशनी आई, सूरज की तरफ से रोशनी आई, and I sunned it with smile, तो उसने आगे क्या पास किया, smile. And with soft deceitful wiles. यहाँ पर डिसीटफुल का मीनिंग क्या है, डिसऑनेस्ट, ओके। और वाइल्स का मतलब है ways of persuading someone that tricks them into a something. ठीक है, ways of persuading someone that trick them into something, मतलब कुछ इस तरह की, मतलब, uh, uh, मतलब कुछ इस किस्म के रिएक्शन देना जो कि उसको कुछ और सोचने पर मजबूर कर दे। ठीक है, डिसऑनेस्ट रिएक्शंस देना, ठीक है, soft dishonest reactions. And I grew both day and night. और यहाँ पर वो कह रहा है कि मैं मतलब and sorry and it grew both day and night, और उसका वही अब जो एक्सट्रीमली एंगर था, जो उसको बहुत ज़्यादा गुस्सा था, वो दिन और रात बढ़ता ही गया। Till it bore an apple bright, यहाँ तक कि उसने एक एप्पल को ब्राइट कर दिया। And my foe beheld it shine. अब यहाँ पर बिहेल्ड क्या, इसका मीनिंग क्या है, इसका मतलब है सॉ और लुक्ड एट समवन। ठीक है, और जब मेरे दुश्मन ने उसकी तरफ देखा, फोई दुश्मन था, और तो वो चमकने लग गया, वो जो एप्पल है। ठीक है, and he knew that it was mine, और वो जानता था कि ये मैं हूँ। ठीक है, नेक्स्ट स्टेंजा में है and into my garden stole, मतलब, अम, फिर मेरे मतलब उसके गार्डन स्टोल के अंदर, when the night had veiled the pool, यहाँ पर वील्ड का मीनिंग क्या है? टू कवर समथिंग, ठीक है, स्पेशली दी फेस और बॉडी, ठीक है, वेल से उसको कवर करना, ठीक है। When the night had veiled मतलब, अ, जब सूर-, अ, चांद की इतनी रोशनी नहीं होती, and the pole, sorry the pole and नहीं है, pole either of the two points, ठीक है, ऑफ नॉर्थर्न एंड साउथर्न, जब इस किस्म का, जब, अ, चांद की रोशनी भी तकरीबन ख़त्म हो जाती है और एक साइड से सूरज हल्का हल्का आने वाला होता है, उस टाइम को वो बोल रहा है। आ, तब वो अपने गार्डन में गया, in the morning glad I see, और फिर उसने, अ, मॉर्निंग देखी और वो बहुत खुश हुआ, उसको फ़ख्र हुआ वो देखते हुए। माय फोई यानी कि उसका जो दुश्मन था, outstretch beneath the tree, outstretch मतलब reach out as far as possible, ठीक है, बीनीथ दी ट्री, और उसका वो जो दुश्मन था वो उस दरख्त के नीचे आ गया और बस सिंपल, इसमें कुछ भी समझने वाला नहीं था, सिंपल सी थी Poison Tree। अब मेन इसका नाम उसने रखा क्या है, Poison Tree, okay. और एंड भी उसने यहाँ पर ऐसे ही किया है, लेकिन मेन जो इसका अब मकसद है ये पोएम लिखने का वो यही है कि देखो जब हम, आ, किसी से नाराज़ होते हैं या कुछ होता है, हमें उसको बताकर सॉर्ट आउट कर लेना चाहिए। लेकिन अगर हम अपने किसी दुश्मन से या ऐसे ही अपने घर में किसी से लड़ाई करेंगे और उसको नहीं बताएंगे और अपने अंदर ही अंदर रखते रहेंगे तो वो जो गम है वो बढ़ता ही रहेगा। और उसी को उसने क्या नाम दी है, दिया है एक Poison Tree का। सो होप सो आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। Thank you so much for watching this video.